Hello friends, welcome back to my channel legal help in Hindi. Friends, आज हम कर्नाटक हाई कोर्ट के एक लेटेस्ट जजमेंट के बारे में बात करने वाले हैं जो कि MACT act के ऊपर है। सवाल ये था कि क्या मोटर दुर्घटना में मांगे गए मुआवजे से ज़्यादा मुआवजा कोई कोर्ट दे सकती है या फिर नहीं। सब कुछ जानेंगे आज की इस वीडियो में। वीडियो से आखिर तक जुड़े रहिए। वीडियो इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आज हम बात कर रहे हैं case Basavaraj versus Umesh case की, और इस केस की सुनवाई जस्टिस एस जी पंडित और जस्टिस अनंत रामनाथ हेगड़े की बेंच कर रही थी। मामला है अपीलकर्ता बसवराज का। जब 2011 में वो 14 साल के थे तो पिता के साथ सड़क पर जा रहे थे। पीछे से एक लॉरी आई और बसवराज को टक्कर मारकर चली गई। उन्हें गंभीर चोटें आईं। तेरह दिनों तक हॉस्पिटल में रखा गया, जिसमें उनकी दो सर्जरी की गई। याचिकाकर्ता ने कोर्ट में कहा कि उसे प्यूबिक रमी का फ्रैक्चर हुआ। इसके अलावा कूल्हे की हड्डी में फ्रैक्चर और पेल्विक फ्रैक्चर भी हुआ, जिसके बाद मुआवजे के लिए ट्रिब्यूनल का दरवाज़ा खटखटाया। डॉक्टर के सर्टिफिकेट को देखते हुए, जिसमें ये कहा गया था कि उसे परमानेंट इंजरी हुई है, इसके बावजूद भी उसे बहुत कम मुआवजा दिया गया, जो कि सिर्फ पचास हज़ार रुपये का था। हाई कोर्ट की बात करें तो जब हाई कोर्ट ने इस केस की सुनवाई की तो उन्होंने कहा कि जब डॉक्टर ने कहा कि परमानेंट इंजरी है, याचिकाकर्ता की कभी शादी नहीं हो सकती, उसे जिस तरह की मानसिक आघात हुआ है वो उसे ज़िंदगी भर झेलना पड़ेगा, उस हिसाब से मुआवजा बहुत कम दिया गया है। और मोटर व्हीकल एक्ट 1988 बहुत ही उदार कानून है। इसके तहत दुर्घटना के शिकार हुए लोगों को उचित और न्यायोचित मुआवजा दिया जाता है। दावेदार को जिस तरह की विकलांगता का सामना करना पड़ा है वो उसे ज़िंदगी भर झेलना पड़ेगा। इसलिए हाई कोर्ट ने उसके मुआवजे की रकम को बढ़ाकर 10 लाख रुपए कर दिया, जो कि 2016 से ब्याज समेत सत्रह लाख अड़सठ हजार रुपये बनते हैं, जो कि जल्द से जल्द याचिकाकर्ता को दिया जाना चाहिए। तो फ्रेंड्स, ये था कर्नाटक हाई कोर्ट का एक लेटेस्ट जजमेंट। होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा है तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।